तो दोस्तों, आपकी सभी समस्याओं का समाधान करेंगे गुरु गजानन जी। कॉल लगाइए plus nine one nine five zero nine three triple four five one पर।
अगर किसी स्त्री को एहसास हो कि उसके पति के साथ रिश्ते में खटास आ गई है, उसके साथ प्यार मोहब्बत कम हो गई है, तो खट्टे नींबू से वशीकरण कर सकते हैं और यौन आकर्षण जागृत कर सकती हैं। इससे गजब का सम्मोहन बढ़ता है और प्यार का तुरंत प्रभाव दिखाई देता है। वशीभूत व्यक्ति पूरी तरह से नियंत्रण में रहता है। ध्यान रहे कि इसका आपको अनैतिक संबंध बनाने के लिए प्रयोग नहीं करना है। आइए जानते हैं कैसे करें नींबू से वशीकरण। ये प्रयोग एक नींबू के साथ किया जाता है। इसमें नींबू पर सिंदूर से नाम लिखकर मंत्र का एक सौ ग्यारह बार जाप किया जाता है। इसकी शुरुआत सोमवार से करनी है और लगातार सात दिनों तक करना है। सूर्योदय से पहले स्नान कर लें और घर में पूजा स्थल पर बैठ जाएं। नींबू पर अपने प्रिय का नाम पिसी हुई हल्दी और चंदन से लिखें। नींबू को दोनों हथेलियों से प्रार्थना की मुद्रा में पकड़ लें। उसके बाद मंत्र का जाप करें। जाप पूरा होने पर कामदेव से अपनी मनोकामना पूर्ण करने की प्रार्थना करें। साथ में देवी भगवती से सुख समृद्धि की कामना करें। नींबू को काटें, आधे नींबू का शरबत बनाएं और पी लें। आधे नींबू का शरबत अपने प्रिय को पिलाएं। जिस तेजी से नींबू की खटास में चीनी घुलकर मधुर मिठास में बदल जाती है, उसी तरह से संबंधों में मधुरता भी घुलेगी। इस प्रयोग के साथ दिन पूरा होने के साथ ही जीवन साथी के व्यवहार में बदलाव महसूस करेंगे। ये बदलाव आपको यौन आकर्षण की ओर अग्रसित करेगा। इससे हासिल होने वाली वासना सकारात्मक परिणाम के लिए होगी। इस प्रयोग को विवाहित दंपतियों द्वारा किया जाना चाहिए। इसका असर यौन संबंध बनाने के लिए प्रेरित करता है। किसी दूसरे पर डोरे डालने, वासना की पूर्ति के लिए तो इसका प्रयोग नहीं करें। इसके आजीविका से जुड़े दूसरे हानिकारक परिणाम आ सकते हैं। तो दोस्तों, मंत्र जानने के लिए हमारे नंबर पर कॉल करें। अगर आप इस विधि को नहीं कर पा रहे हैं तो हम आपको ये विधि करके देंगे। तुरंत हमारे नंबर्स पर कॉल करें। आपको वीडियो की स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहा होगा। इस नंबर पर कॉल लगाकर आप अपनी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं।
तो दोस्तों, आपकी सभी समस्याओं का समाधान करेंगे गुरु गजानन जी। कॉल लगाइए plus nine one nine five zero nine three triple four five one पर। जी हाँ, इस नंबर पर कॉल करके आप अपनी सभी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं गुरु गजानन जी से। तो तुरंत कॉल लगाइए इसी नंबर पर।